Welcome to Eklavya Snatak and I am Sachin. और आज की इस वीडियो में हम टॉपिक पढ़ने वाले हैं the megalithic cultures of South India. तो ये सभी के लिए आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आपको बताना चाहूँगा कि हिंदी मीडियम का कंटेंट हमने ऑलरेडी बना रखा है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा। हमने हिंदी मीडियम में history, EVS, ECC, MIL Hindi, ये सब कुछ हमने ऑलरेडी करवा रखा है। तो चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। आपको बताना चाहूंगा सिलेबस की अगर हम बात करें तो यूनिट वन जो है कंप्लीट करवा रखी है, यूनिट टू भी कंप्लीट हो चुकी है, यूनिट थ्री भी मैंने आपको कंप्लीट करवा दी है, और यूनिट फोर से जो आज आपका जो टॉपिक है the megalithic cultures of South India, ये करवाने के बाद यूनिट फोर भी कंप्लीट हो जाएगी। और उसके बाद फिर बचेगी unit five, unit six, unit seven and unit eight, यानी कि आधी यूनिट हमारी रह जाएंगी। तो चलिए फिर अब हम स्टार्ट करते हैं। आप इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो कर सकते हैं, मेरा यूजर नेम आप सभी के सामने है। अगर आपकी कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप आके मुझे मैसेज कर सकते हैं। तो मेगालिथ्स यानी कि ये जो आपको सामने नजर आ रहा है, ये होता है कि आपने देखा होगा कि बड़े-बड़े से जो पत्थर होते हैं, चट्टाने होती हैं, समझ में आ रहा है। तो ये कहीं ना कहीं इनको Megalith कहते हैं। आप अगर देखोगे अलग-अलग तरीके के हैं, कहीं पे गोल से पत्थर पड़े होंगे, कहीं एकदम सीधे एकदम खड़े पत्थर पड़े होंगे। तो ये सारे पत्थर जो हैं ये कोई हमें किसी कल्चर के बारे में बताते हैं। समझ में आ रहा है कि ये हमें बताते हैं कि ऐसा कुछ लोग कर रहे होंगे साउथ इंडिया में जिन्होंने ये स्टार्ट किया होगा। तो ये पूरा चैप्टर हमें इस बारे में बताएगा। तो इंट्रोडक्शन के साथ अगर हम स्टार्ट करें, सो ये जो पीरियड है वन थाउजेंड बीसी से लेकर थ्री हंड्रेड का, साउथ इंडिया और जो डेक्कन का एरिया था उसको ऐसा माना जाता है कि ये Megalithic Cultures थे यहाँ पे उस टाइम पे। समझ में आ रहा है? <clears throat> क्योंकि जो हमें Megalith से जो भी हम स्टडी करते हैं, जो हमें, जो भी हमें साक्ष्य मिलते हैं, यानी कि जो हमारे पास प्रूफ्स हैं, ठीक है, जो एविडेंस हैं, वो यही बताते हैं कि ये जो कल्चर था इसका टाइम वन थाउजेंड से लेकर थ्री हंड्रेड के बीच में माना गया है। हालांकि अभी बहुत सारी डिबेट्स हैं, मैं ये नहीं कहता कि एग्जैक्ट यही है। अब ये जो तो ये जो टर्म है Megalith, इसको समझते हैं। The term megalith is derived from Greek megas, जिसका मतलब होता है ग्रेट, और लिथोस का मतलब होता है स्टोन। तो ग्रेट स्टोन्स तो आपको नजर आ ही रहे हैं बड़े-बड़े, समझ आ गया आपको। तो इसीलिए जो मॉन्यूमेंट्स थे जो बड़े-बड़े स्टोन से बने हुए थे इनको Megalith कहा गया। अब आगे देखते हैं, but all monuments constructed of big stones are not megaliths. लेकिन आप ये नहीं कह सकते कि हर वो मॉन्यूमेंट जो बड़े पत्थर से बना है वो Megalith हो जाएगा। समझ में आ रहा है? The term has a restricted usage and is applied only to a particular class of monuments or structures which are built of large stones and have some uh, sculptural, uh, commemorative and ritualistic association except the hero stones or memorial stones. देखो ये जो हर तरीके के पत्थर को आप नहीं कह सकते कि ये Megalith थे, क्योंकि ये जो Megalith थे इनके कुछ रिचुअल यूज थे। किसी की डेथ हो गई तो उसके बाद उसकी जो ग्रेव है, ये उसकी जो कब्र है उसके ऊपर यूज हो रहा है। रिचुअलिस्टिक एसोसिएशन के साथ इसको हम देखते हैं और इनको जो जोड़ के देखते हैं तो ये पर्टिकुलरली वहीं अप्लाई होती है ये टर्म जो कहीं रिचुअल इसका यूज होता है। समझ में आ रहा है? इन अदर वर्ड्स जो मेगालिथ्स हैं वो यूजुअली जो बरियल्स होते थे, समझ में आ रहा है, बड़े बड़े पत्थरों से जो बनाए जाते थे, जो कि रहने की जगह से काफी दूर होते थे, कब्रिस्तान जैसे, वहां पे ये बनाए जाते थे, तो इनको Megalith कहा गया है। ओके, Chronology समझते हैं, टाइम पीरियड को लेके बहुत दिक्कतें हैं भाई। देखो, megalithic cultures in India have been रफली assigned to a pre historic period. कोई कहता है कि ये प्री हिस्टोरिक पीरियड का है भाई, प्री हिस्टोरिक पीरियड क्या था, मैंने आपको अच्छे से बताया था कि जो प्री हिस्टोरिक पीरियड का टाइम था उस टाइम से जोड़ के बताते हैं, समझ में आ रहा है। और, और to a great antiquity by different scholars like M H Krishna, R S Panchmukhi, G S Ray, Panchanan Mitra and others, but their dating is not considered to be based on well observed archaeological data. इनकी जो डेटिंग से बताते हैं वो भाई हर कोई नहीं अग्री करता। So this dating is generally countered by the archaeologist. कई आर्कियोलॉजिस्ट काउंटर कर देते हैं कि भाई आप तो गलत बता रहे हो, ऐसा हो ही नहीं सकता। R M Wheeler for the first time on the basis of excavations at Brahmagiri provided a firm archaeological setting for megalithic cultures in South India. Based on archaeological evidence, he places these cultures between third before Common Era and first century CE. तो वो जो आर एम व्हीलर थे, जब उन्होंने एक्सकेवेशंस करवाए उनके बेसिस पे इन्होंने बताया कि जो आर्कियोलॉजिकल एविडेंस मिलते हैं वो इस कल्चर के टाइम जो है वो बताते हैं थर्ड बीसी से लेकर फर्स्ट सेंचुरी सीई के बीच का टाइम। ओके, हर आर्कियोलॉजिस्ट अपनी अलग-अलग बताता है। वहीं जो बी के थापर हैं वो भी एक्सकेवेशंस जो हुए मास्की के अंदर, वो भी बताते हैं कि जो Megalithic Culture थे इनका टाइम 200 बीसी से लेकर फर्स्ट सेंचुरी के बीच में था। भाई हर कोई अपनी अलग-अलग बताता है। अब Origin देखते हैं। So the origin of the most megalithic monuments is placed in the Mediterranean region, यानी कि जो हमारा मेडिटेरेनियन जो रीजन है, ठीक है, जो अर्ली नियोलिथिक पीरियड था वहां से इसका Origin माना जाता है। पहले तो मैं आपको ये मेडिटेरेनियन जो रीजन है ये बता देता हूँ। तो इसको याद करने का आसान तरीका यही है, जब हम अपने ग्लोब को बिल्कुल दो पार्ट्स में डिवाइड कर देते हैं, ठीक है, तो उसमें अगर आप देखोगे तो ये जो हमारा अफ्रीका है, ठीक है, और उसके ऊपर यूरोप है, इसके बीच में जो ग्रीन सा पार्ट आपको नजर आ रहा है ये हमारा मेडिटेरेनियन एरिया है, पूरा रीजन है, ठीक है। यहाँ से माना जाता है कि ये कल्चर्स की स्टार्टिंग होती है, यहाँ से ये अलग-अलग कोनों में जाते हैं भाई दुनिया के, समझ में आ रहा है, तो इस तरीके से है। और यहाँ पे बताया गया from here this culture is said to have been carried by traders who went in search of metals. कई ट्रेडर्स होंगे भाई जो मेटल के सर्च में अटलांटिक कोस्ट को पार करके वेस्टर्न यूरोप और इधर उधर गए होंगे भाई, ठीक है। Its spread was in criss cross pattern, यानी कि कोई इधर गया कोई उधर गया, समझ आ रहा है, carrying different cross currents across the whole Europe, भाई इधर से उधर इधर से उधर। In the context of India, India की बात करें, so this culture arrived with the, uh, Dravidian speakers who came to South India from West Asia by sea. भाई वेस्ट एशिया से जो द्रविडियन स्पीकर्स थे वो इस कल्चर को इंडिया में लेके आए थे, तो ये Origin हो गया इंडिया के अंदर इनका, समझ में आ गया। बेसिकली ये कहाँ से है, मेडिटेरेनियन जो रीजन है हमारा, वहां से इनका Origin माना जाता है। And these megaliths have been found in different chronological context, ठीक है, practically all over India, Punjab से लेकर Indo Gangetic plains, North India और स्पेशली जो south of Nagpur, peninsular India, पूरे में ये कहीं ना कहीं हमें पाया जाता है।
अब है West Asian megaliths yielded the bronze objects and this culture came to an end in the last phase of their bronze age around 1500 BC। तो यहाँ पे वेस्ट एशियन जो मेगालिथ्स थे वो हमें क्या मतलब बताते हैं ब्रॉन्ज ऑब्जेक्ट्स के बारे में, समझ में आ रहा है। But the Indian megaliths on the other hand belong to the iron age. ये आयरन एज से रिलेटेड थे भाई, जो कि जनरली 1000 बीसी ऑनवर्ड से मानी जाती है हमारे इंडिया के अंदर, तो ये इससे रिलेटेड थे। So it is yet not certain when and how iron technology developed and became an integral part of megalithic cultures. अभी तक कुछ पक्का नहीं पता चल पाया कि इनके यहाँ पे आयरन टेक्नोलॉजी कब डेवलप हुई होगी। So the early part of the nineteen century witness the studies on the megaliths. भाई जब नाइनटीन सेंचुरी का टाइम आता है तो बहुत सारी स्टडीज होती हैं मेगालिथ्स के ऊपर, ठीक है, खासकर जो केरला के थे, with the discovery and excavation of few burials in Kannur, Kannur district by J Babington in 1823। तो बहुत सारे एक्सकेवेशंस होते हैं यहाँ पे। Subsequently, several British administrators and many other individuals, individuals explored and excavated a large number of megaliths. भाई बहुत सारे होते थे भाई ब्रिटिश लोग, आर्कियोलॉजिस्ट जो घूमते रहते थे इधर से उधर, एक्सकेवेशन करते थे and brought their findings to the notice of people. जो भी मिलता था वो बताते थे। But they were mainly interested in the grave goods, कि वो कब्र के अंदर क्या मिल रहा है, वो मेगालिथ्स के अंदर क्या है, क्या निकलता है, वहीं से वो हमें बहुत सारी चीज़ें पता चलती है कि ये किस चीज़ का यूज़ कर रहे थे और क्या वो नहीं कर रहे थे। तो बहुत से स्कॉलर्स थे जैसे कि वी लोगन, सॉरी डब्ल्यू लोगन, जो कि मेगालिथ्स की स्टडीज़ को आगे लेके जाते हैं और इस पे डीप स्टडीज़ होती है। So the main concentration of the megalithic cultures in India was the Deccan, ठीक है, डेक्कन का जो हमारा नीचे का जो इलाका है, ठीक है, ये एरिया स्पेशली साउथ जो रिवर गोदावरी के आसपास का एरिया है। However, large stone structures resembling some of the usual megalith types have also been reported from some places in North India, Central and Western India. ऐसा नहीं सिर्फ साउथ में है, बहुत सारी साइट्स हमें नॉर्थ इंडिया से भी मिलती है, सेंट्रल इंडिया और वेस्टर्न इंडिया से भी। These include Seraikela in Bihar, Deodhara in Almora district and Khera near Fatehpur Sikri in Agra district of Uttar Pradesh, Nagpur, Chanda, Bhandra districts of Madhya Pradesh, Dausa, ठीक है, 32 miles east of Jaipur in Rajasthan. तो अलग-अलग साइट्स मिलती हैं हमें, ये आपको याद रखनी है। तो ये मेगालिथिक कल्चर्स के लिए जो मैप है ये मैंने आपको दिखा दिया। देखो भाई मास्की, ये जो मैं आपको बता रहा था ये मास्की की वो जगह है, ठीक है, जो कि आपको याद रखनी है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। बाकी आप देखोगे तो नॉर्थ में भी है और इस साइड पे भी हैं, कहीं कहीं साइट्स हैं, ठीक है। अब आगे चलते हैं, Megalithic culture, the iron age culture of South India, ठीक है। अब हम कल्चर के बारे में पढ़ेंगे। So megalithic culture in South India was a full fledged iron age culture. बहुत ज्यादा यूज था आयरन का, ठीक है, क्योंकि आयरन के जो बेनिफिट्स थे वो सब इन लोगों को पता चल चुके थे, ठीक है, कि ये जो मेटल है ये कितना ज्यादा बेनिफिशियल है। Hence normally the stone dropped out of a use as a material for the weapons and tools to large extent. बहुत सारी चीजें फिर इन्होंने बनाई। But of all these changes the most remarkable was the elaborate method of disposing the dead.
जो सबसे बड़ा चेंज आता है इस टाइम तक वो ये था कि Megalithic Cultures में जो डिस्पोजल का तरीका था, यानी कि जो जब किसी की मृत्यु हो जाती है तो ये जो डेथ के बाद का जो होता है, जितना बरियल करना है, क्या करना है, वो जो तरीका था वो बदल जाता है यहाँ पे। So this became a characteristic feature of the South Indian regions. काफ़ी ज़्यादा ये इनकी एक विशेषता बन गई थी। Instead of laying the dead accompanied by 4 और 5 pots in a pit in the house, भाई घर के ही वहाँ पे दफनाने से ज़्यादा अब क्या इन्होंने करा कि जो, जो मरा हुआ था उसके लिए एक सेपरेट प्लेस, एक पूरा कब्रिस्तान होता था गांव से थोड़ा दूर या घरों से दूर, वहाँ पे अब उसको दफना दिया जाता था और जो उसके रिमेन्स होते थे वो उसको कलेक्ट कर दिया जाता था after exposing the body for some time and then the bones were placed underground in specially prepared stone box called a cist. वो सारे उनके जो भी रिमेन्स होते थे फिर बाद में इसके अंदर वो प्लेस कर दिए जाते थे। भाई तरीका बदल रहा था। अब मेगालिथ्स का क्लासिफिकेशन करते हैं, कितने टाइप्स के होते हैं। देखो अलग-अलग टाइप के Megalith होते हैं, पत्थर जो हैं बड़े-बड़े, जो कि बाद में जो, अ, प्रोसेस था पूरा डिस्पोजल का उसमें ये यूज हो रहे थे, तो हम देख लेते हैं। तो there are 8 types of, uh, megaliths, लेकिन इसमें मैं आपको 7 बताऊंगा क्योंकि एक रिपीटेड होगा यहाँ पे, मैं आपको अभी बता दूंगा आगे। Rock Cut Caves, ठीक है, तो पहले ये देखते हैं इसमें क्या था। तो Rock Cut Caves, ये नाम से ही पता चल रहा होगा आपको, चट्टानों को काटकर जो गुफाएं बनाई गई थी एक तरीके से। So these are, so these are scooped out on soft laterites as found in the southern part of the west, uh, uh, okay, west coast. ये यहाँ से ज़्यादातर जो हमें मिलता है। These rock cut cave tombs are, uh, peculiar to this region and occur in the Cochin and Malabar regions of Kerala. यहाँ से ये हमें मिलते हैं। They also occur in the other regions. On the east coast of South India, they are present in Mamallapuram, यानी कि महाबलीपुरम में भी हैं, मद्रास के पास, डेक्कन, वेस्टर्न इंडिया, ठीक है, अजंता, एलोरा, भाई ये सारी गुफाएं अगर आप कभी देखो तो रॉक कट केव्स हैं। The Kerala, uh, Funnary rock cut caves consist of an open well, रफली रेक्टेंगुलर और square, cut vertically down the rock and provided with a flight of steps for descending to the floor. इस तरीके से पूरा बना रखा था। Such caves are found at many sites South India की, जैसे पोरकलम, कक्कड़, चोवन्नूर एक्सेट्रा। तो अब दूसरा जो टाइप है वो है हुड स्टोन्स, जिसको कुदई कल्लू भी कहा जाता है, हैट स्टोन्स भी कहा जाता है, कैप स्टोन्स भी है, टोपी कल्लास, ठीक है। तो देखिए इसको मैं आपको बताता हूँ। Allied with the rock cut caves, कहीं ना कहीं इसी की तरह, but of a simpler form are the hood stones और कुदई कुल्लू। ये थोड़े से क्या है कि थोड़े सिंपल होते थे। These consist of a dome-shaped dressed laterite block which cover the underground circular pit cut into a natural rock and provided with a stairway. देखो ये है भाई जो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ, समझ में आ रहा है। ये डोम की तरह ऊपर होता था, गोल सा, जो कि ऐसे ऊपर लगा दिया जाता था, ठीक है। तो ये इसको हम क्या कहते थे, हुड स्टोन्स। तो in some cases the hood stone gives place to a hat stone. Hat की तरह है ना, देखो टोपी की तरह आपको लग रहा होगा, ये बिल्कुल सर पे लगाते हैं जैसे।
सो, इसको टॉपिकल भी कहा जाता है, which is a plano convex slab. एक तरीके से ये चट्टान की तरह है, रेस्टिंग ऑन थ्री और four quadrilateral clinostatic boulders forming a square base and a truncated top on which rest the topical और द हेड स्टोन। ये किस तरीके से ये जो नीचे था इसका, इस पे ये पूरा ये टिका हुआ था, ठीक है, ऐसा कुछ बताया जा रहा है। These also covers an underground burial pit containing the funerary urn and the other grave furnishings. जो भी चीज़ें होती थी भाई जो कब्र से जुड़ी हुई, वो सबको ये ऊपर कवर कर लेता था। तमिलनाडु, कोयम्बटूर, यहाँ सबसे ये हमें मिलते हैं, ठीक है। नाम याद रखना, बार बार बता रहा हूँ। कुदई कल्लू भी किसको कहा जाता है, हुड स्टोन्स, कैप स्टोन्स, टॉपिकल्लास, ठीक है। अब आगे देखते हैं मैनहिर्स या अलाइनमेंट्स एवेन्यूज। तो देखो मैनहिर्स क्या है, एकदम आप कह सकते हो खड़ी चट्टान, सीधी, समझ में आ रहा है आपको, इस तरीके से भी होते हैं और मिले हैं हमें। So menhirs are monolithic pillars planted vertically. देखो वर्टिकली है ये पूरी, इसकी अगर आप शेप देखेंगे तो डायरेक्शन में ये वर्टिकली है। These may be small और gigantic in the height, छोटे भी हो सकते थे, लंबे भी हो सकते थे, चौदह से लेके सोलह फीट तक, down to a mere three feet, ठीक है। Their common heights range, commonly ये तीन से छह फीट तो होते ही होते थे। They are often rudely dressed और not dressed at all. These are essentially commemorative stone pillars set up at or near burial spot. या तो बरियल स्पॉट के ऊपर हो सकते थे या जस्ट उसके पास में होते थे। These menhirs are mentioned in ancient Tamil literature, ठीक है। इसको नदुकल के नाम से भी या पंदुकल, पंडिल, इस तरीके से ये तमिल लिटरेचर में हमें मिलता है इसका वर्णन। ओके, इनके explanation. And Kerala and Bellary, Raichur, Gulbarga, ये जो कर्नाटका का जो रीजन है यहाँ पे लार्ज नंबर में हमें मिलते हैं ये, समझ में आ रहा है आपको, इस जगह पे ज़्यादा है, बाकी थोड़े प्लेसेस में कम है। Alignments are closely associated to the menhirs. These consist of a series of standing stones. इसमें तो भाई पूरी सीरीज ही होती थी, समझ में आ रहा है आपको। और इसमें क्या था, some of these stones are 14 to 16 feet high, समझ में आ रहा है आपको। इस तरीके से ये 25-25 फीट तक भी थे भाई, बट द नॉर्मल हाइट्स जो थी वो तीन से छः थी, ठीक है। These stones are sometimes dressed, the alignments are found. अब कहाँ कहाँ मिलते हैं, केरला के कोमला प्रथकला, ठीक है, बहुत सारे और जगह हैं, गुलबर्ग, रायचूर, नलगोंडा, महबूब नगर, कर्नाटका के अंदर मिलते हैं। अवेन्यू क्या था, consist of two or more parallel rows of the alignments, ठीक है, दो हो सकते थे भाई लगातार इस तरीके से। और डेक्कन से मिलते हैं हमें बहुत सारे, ठीक है, और इस तरीके से पैरेलल भी स्टोन्स वाले मिलते हैं। डॉल्मेनॉइड सिस्ट्स, ये क्या है, थोड़ा सा इस तरीके से है भाई, ठीक है, आप देख सकते हो डिफरेंस है इन सब में। ये अलग है भाई जो खड़े हुए हैं बिल्कुल, ये अलग हैं टोपी वाले, समझ आ रहा है, ये अलग अलग इनके टाइप्स हैं। तो ये डोलमेनॉइड सिस्ट हैं, इसके अंदर भी काम इनका भी वही था, बरियल्स के ऊपर हो सकते हैं या जस्ट साइड में हो सकते हैं। इनकी जो कैरेक्टरिस्टिक्स आपको नजर आ रही है वही आप लिख के बता सकते हैं। फिर है ये केर्न सर्कल्स, ठीक है, इसमें क्या है कि आप अलग-अलग जगह पे आपको ये स्टोन्स दिखेंगे पड़े हुए, समझ आ रहा है आपको, अलग-अलग जगह पर ये आपको पड़े हुए दिखेंगे। अब इसमें क्या है, the cairn circles are one of the most popular type of megalithic monuments. ये भी एक काफ़ी पॉपुलर है, occurring all over South India. South India में बहुत मिलते हैं ऐसे। They consist of a heap of stone rubble enclosed with a circle of boulders. देखो आप इसको देखोगे तो सर्कल सा ये बनाते हैं। The pit burials under the cairn circles consist of a deep pits. गहरे गड्ढे होते थे भाई, बिल्कुल नेचुरल सॉइल के अंदर, रफली सर्कुलर, ठीक है, स्क्वायर और oblong on plane. The skeletal remains and the grave furniture were placed on the floors of these pits. जब आप इसके नीचे खड्डों में जाओगे तो वहाँ पे जितना भी जो रखा जाता था भाई वो सामान रख देते थे। बहुत सारे ऐसे पिट बरियल्स मिलते हैं हमें, चिंगलेपुट जो कि तमिलनाडु में है, चित्रदुर्ग, गुलबर्ग कर्नाटका में, तो साउथ इंडिया में बहुत ज़्यादा मिलते हैं ये सारी चीज़ें। फिर है पिट बरियल्स, समझ में आ रहा है, खड्डे खोद के और उसके अंदर जो बरियल थे। तो बरियल्स इन पायरीफॉर्म और fusiform urns, large conical jars और handy shaped jars containing the funerary deposits, ठीक है, ये भी हमें मिलते हैं, अंडरग्राउंड किए जाते थे जो पिट्स के अंदर, ठीक है, इनका पर्पस यही था भाई कि जो दफना देना। In these kinds of burials we do not find any surface indication of the burial in the form of a stone circle, cairn heap, hood stone or even a menhir. ये जो है नॉर्मल खड्डे हैं। These urn burials are without any megalithic appendage, कोई वैसा Megalith नहीं मिलता, but in some sites like Amrita Mangalam, Chingleput, ठीक है, डिस्ट्रिक्ट के अंदर यहाँ पे थोड़े बहुत हमें मिल जाते हैं वही क्वार्टर्स वगैरह या थोड़े बहुत पत्थर कंकड़, लेकिन इसमें कोई इतने ज़्यादा बड़े Megalith नहीं मिलते। फिर है बैरोज, द बैरोज और अर्थन माउंट्स, ठीक है, टीले की तरह है, mark of the underground burials. They may be either circular और अ राउंड बैरो, oblong और over on plan a long barrow, अलग अलग तरीके से हो सकते हैं। They have और may not have the surrounding stone circles और डिचेस। भाई देखो सारे ही अंदाजे हैं जो भी ग्रेव से हमें स्टडी करके पता चलता है। Monuments of this kind have not been found in large number in India, और जगहों पे मिलता है पर इंडिया में ऐसे ज़्यादा नहीं मिलते। However such monuments have been observed in the Hassan district of Karnataka. So again Karnataka. तो ये फोटो में आप देख सकते हो मैनहीर नंबर वन पे है भाई, ठीक है, डोलमेनॉइड सिस्ट मैंने आपको दिखाई दिया था। फिर थर्ड पे टोपिकल्स, टोपी की तरह है भाई ऊपर, फिर ठीक है जिसको कुदाईकल भी कहा जा रहा है। फिर है सेम सर्कल्स, ठीक है, पांचवें नंबर पे चारों तरफ पत्थर पत्थर और बीच में ऐसा सर्कल बनाते हैं। मल्टीपल हुड स्टोन्स, ये भी आपका हो गया है। अलाइनमेंट्स, ये पूरे सीरीज में होते थे भाई खड़े पत्थर, तो ये सब हम देख चुके हैं। ग्रेव्स के अंदर क्या क्या होते हैं सामान, ये देख लेते हैं हम। सामान में देखो मेगालिथिक बरियल्स जो हैं वो हमें वैरायटी ऑफ ऑब्जेक्ट्स बताते हैं जो हमें मिले हैं जब हम उसकी स्टडी करते हैं। और माना जाता है कि वो आफ्टर लाइफ में विश्वास करते थे जो मेगालिथिक कल्चर्स के लोग थे। So in the Indian megalithic specially those in South India, ग्रेव फर्नीचर बहुत कुछ हमें बताता है, पोटरी मिलती है, वेपन्स मिलते हैं आयरन के ज़्यादा से ज़्यादा हैं, स्टोन कॉपर के भी हैं, ऑर्नामेंट्स मिलते हैं जैसे beads of terracotta, semi precious stones मिलते हैं, सोना, कॉपर, शेल, समझ आ रहा है, नेकलेस वगैरह भाई, ईयर नोज के ऑर्नामेंट्स, ब्रेसलेट, आर्मलेट, जो हर तरीके से जो भी हो सकता है भाई ये सब मिलता है। Paddy husk, chaff and other cereals, ठीक है, ये सब मिलते हैं। स्केलेटल रिमेन्स ऑफ एनिमल्स, भाई एनिमल्स के भी मिलते हैं हमें, जिससे पता चलता है हो सकता है एनिमल भी पालते हों। सबसिस्टेंस पैटर्न की अगर हम बात करें, जीवन कैसे गुजारते थे, so megalithic sites were initially understood as settlements of nomadic pastoralist, ठीक है, खेती वगैरह भी कर लेते थे और वहीं ये थोड़ा एनिमल्स वगैरह भी रखते थे। However, the evidence clearly indicates that early Iron Age communities in far south lived on a combination of, भाई कॉम्बिनेशन था इनका, खेती भी कर लेते थे, एग्रीकल्चर, हंटिंग भी हो जाती थी भाई, मछली पकड़ना, जानवरों का शिकार करना, जानवरों को पालना, और क्राफ्ट भी इनका काफ़ी अच्छा था, क्राफ्टिंग स्किल्स भी थी, पोट्री वगैरह से पता चलता है। तो आगे है, these highly intelligent and pragmatic communities were to see that the fertile arable lands were not wasted from encroachments by their graves. वो समझते थे कि जो फर्टाइल लैंड्स है वहाँ ग्रेव्स नहीं बनानी, दूर जाके ग्रेव्स बनानी है। लोकेशन जो है वो ऐसी जगह हो पहाड़ी इलाकों को जहाँ पे कोई वो प्रोडक्टिव चीज़ नहीं हो सकती, वहाँ जाके ग्रेव्स बनाओ, समझ में आ रहा है। और जो लोअर एरियाज थे वहाँ एग्रीकल्चरल पर्पस के लिए उसको यूज़ करो। तो इस तरीके से बहुत दिमाग के साथ ये काम करते थे, ये सब इसमें बताया गया है। राइस मोस्ट एसेंशियल था इरिगेशनल क्रॉप के अंदर, served no doubt as their staple food, खाते थे भाई वो राइस दबा के। Paddy husk and rarely paddy grains are reported from a number of excavated graves from all over the region. And rice as attested by the Sangam literature. Sangam literature भी हमें बताता है कि साउथ इंडियन लोग राइस बहुत खाते हैं। आज भी आप देख लो राइस कितना चलता है यार साउथ इंडिया में। The archaeobotanical evidence indicates that, जो हमें कुछ बोटेनिकल स्टडीज के बाद पता चलता है कि और भी क्रॉप्स थी जैसे रागी, नवेन, वीट, कोडो मिलेट, बार्ले, ठीक है, hyacinth bean, horse gram, black gram, green gram, common pea, pigeon pea, ठीक है, grass pea, job tears, Indian jujube, goose foot, lentil, cotton, अलग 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 इनकी क्रॉप्स थी भाई। तो बहुत ज़्यादा दिमाग था। पेस्टोरलिज्म भी था, ठीक है, कहीं ना कहीं जो साइट से हमें एविडेंस मिलते हैं जैसे कि domesticated animals, cattle, sheep, goat, dog, pig, horse, buffalo, fowl, ass etcetera, ठीक है। On the basis of the analysis of the faunal remains, अलग अलग जो हमें रिमेन्स मिलते हैं, so it is inferred that the cattle यानी कि बफेलो बहुत ज़्यादा डोमेस्टिकेटेड हो रही थी यहाँ पे। And invariably in all these sites it accounts for nearly more than 60% of the total faunal assemblies, ठीक है, लगभग बहुत ही ज़्यादा भाई परसेंटेज था जो हमें मिलता है। So this brings out two important facts. First, the earlier Neolithic tradition of cattle keeping was continued, भाई लगातार चल रहा था कैटल वाला, हम पढ़ते आ रहे हैं। Secondly, cattle pastoralism and not sheep goat pastoralism formed a major preoccupation of megalithic society. तो कॉम्बिनेशन के साथ था इनका जो पूरा ऑक्यूपेशन था। मेटल्स की बात करें तो भाई इसमें आयरन बहुत इंपॉर्टेंट है, मिलता है, कॉपर है, गोल्ड, सिल्वर, ठीक है, और क्रुकबिल्स स्मेल्टिंग फर्नेसेस के लिए, और ये clay wares, presence of material like iron ore pieces, iron slag, copper slag, traces of ancient copper, gold mines, mineral resources, बहुत सारे मिलते हैं भाई हमें ये भी जहाँ जहाँ साइट्स हैं। So the available archaeological evidences indicate the utilization of metal implements. अच्छे से यूटिलाइज करते थे ये मेटल्स को, जैसे कि कुल्हाड़ी बना दी, एक्स वगैरह, प्लो शेयर्स, होस, सिकल्स, स्पेड्स, ठीक है। और the x का यूज किस लिए होता था? जंगलों को काटने के लिए। समझ में आ गया। Iron was the metal used predominantly to produce weapons और डिफरेंट शेप्स। लोहे का इस्तेमाल होता था दूसरे औजार बनाने में, शेप देने के लिए लोहे से ठोकते थे, ठीक है, टूल्स बनाते थे। The rich variety of iron objects enable us in understanding the aspects of their economy and their way of life to large extents. कैसे ये हमें बहुत सारे अंडरस्टैंडिंग देते हैं जो आयरन के ऑब्जेक्ट्स मिलते हैं। So these objects reflect that agriculture was their primary occupation. So इससे पता चलता है उनका प्राइमरी ऑक्यूपेशन क्या था, agriculture. And as a large number of iron tools necessary for agricultural activities are found, ठीक है, एग्रीकल्चरल टूल्स मिलते हैं हमें अलग अलग साइट से। Copper was used for the production of vessels and ornaments. बर्तन ऑर्नामेंट्स वगैरह के लिए कॉपर यूज हो रहा था, एंड ऑर्नामेंट्स सोने के भी थे भाई इनके पास। वुड क्राफ्ट भी इनका काफी अच्छा था। So the evidence shows that the axes, chisels, wedges, edges, anvil, borers, hammer stones etcetera formed the main tool kit for working on the wood. समझ में आ रहा है आपको? वुड क्राफ्ट इंडस्ट्री, कारपेंट्री काफी ज्यादा अच्छी थी। पोट्री की बात करें, सो पोट्री जो है वो ब्लैक एंड रेड वेयर इस तरीके से चलती थी। बर्निश्ड ब्लैक काफी पॉलिश वाली भी थी भाई, रेड वेयर, ठीक है, mix red ware, grey ware, russet coated painted ware, ये अलग अलग टाइप्स हैं। अगर आप इसको देखोगे थोड़े कलर अलग अलग हो जाते हैं इनके, ऐसी पोट्री मिलती है। ट्रेड की बात करें, so the excavations have yielded various non local items. ऐसी भी आइटम्स मिलती हैं जो वहां की नहीं थी, अमंग द ग्रेव गुड्स, ठीक है, which reflect that there were exchange activities during the megalithic period. जब उनके वहां की वो आइटम ही नहीं थी तो हो सकता है कहीं से आई होगी। According to R N Mehta and K M George, carnelian beads reported from coastal sites, यानी कि जो कार्नेलियन बीड्स मिलते हैं वो कोस्टल एरिया से आ रहे थे, and which were points of exchange in ancient times, ठीक है, direct use to the presence of trade activities, ऐसा पता चलता है। Similarly the availability of bronze suggest the arrivals of copper and an alloy, either tin or arsenic from somewhere. भाई ये ब्रॉन्ज, कॉपर और ये सब लग रहा था कहीं ना कहीं बाहर से आ रहा है, ओमान वगैरह से, ठीक है।
फिर है Polity. Polity में तो ऐसा था ट्राइबल इनका सब कुछ चल रहा था, कोई पॉलिटिकल पावर ऐसा नहीं था एक ही बंदे के पास हो, ठीक है। इनके ट्राइबल चीफ्स होते थे जिनको हम कह सकते हैं, ठीक है। और इस तरीके से ये पूरा चल रहा था। आगे अगर आप देखोगे ट्राइबल जो है इसमें ज्यादा नाम आता है, चीफली पावर होती थी यहाँ पे, चीफडम्स होते थे, ठीक है। The chief was the great son of the descent group. The late phase of the megalithic cultural, uh, coincides with the early historical periods as reflected by the excavation at many sites. Sangam literature भी हमें यही बताता है कि ज्यादातर चीफडम्स थे वहां पे, सरदार हुआ करते थे, सरदारियां थी, ट्राइबल ग्रुप होते थे, समझ में आ रहा है। So the chief of the tribal group is referred as Perumakan. Tribal group का जो चीफ होता था उनको लिटरेरी टेक्स्ट में पेरुमकन या ग्रेट सन भी कहा गया है, और वो ही पूरा पर्सनल होता था जो कमांड करता था हर तरीके से अपने क्लैन को। समझ में आ गया आपको, इस तरीके से इनकी Polity थी। लिमिटेशंस की अगर हम बात करें सोर्सेस की, तो मेन प्रॉब्लम यही है कि जो सोर्सेस मिलते हैं वो हमें सब भाई ग्रेव्स वगैरह से मिल रहे हैं, ठीक है। Firstly, as almost the whole of our evidence is collected from burials, the knowledge about the conditions and methods of their everyday life is necessarily limited. भाई बरियल से ही हमें पढ़ना पड़ता है, जो भी मिल रहा है उससे अंदाजा लगाते हैं, इससे ये करते होंगे, उससे वो करते होंगे। The literary evidences which includes the accounts of Greco-Roman writers and the ancient Tamil text, जैसे कि Sangam literature, have their own limitations as their period marks the end phase of the megalithic cultures. Sangam literature and other जो हमें टेक्स्ट मिलते हैं उसमें जो पीरियड बताया जा रहा है वो मेगालिथिक कल्चर का एंडिंग पीरियड था, शुरू की जानकारी कहां से मिले, वो सोर्स नहीं मिलता। Secondly, vertical digging in excavations of different habitation sites with the aim to unfold the cultural sequence of these sites provide us with evidence which is scanty and limited. जो एक्सकेवेशंस हुए हैं वर्टिकल डिगिंग के साथ वो बहुत लिमिटेड जानकारी देते हैं, नेचर में लिमिटेड है, कोई एविडेंस इतने अच्छे खासे नहीं मिल रहे हैं हमें। पॉटरी मिल रही है, इसके अलावा बरियल्स में जो मिल रहा है उससे हम आगे इन्फर करके और डिटेल बना रहे हैं। तो इसी तरीके से ही चैप्टर खत्म होता है। कमेंट करके जरूर बताएं वीडियो कैसी लगी। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर कर दें। जय हिंद, जय भारत, बहुत बहुत धन्यवाद।